Hello everyone, welcome to the channel Study with Pooja. So इस वीडियो में हम कर रहे हैं Phylum Platyhelminthes के एमसीक्यूज़। ठीक है, पिछली वीडियोस में हमने प्लेटीहेलमिन्थस के बारे में डिटेल में पढ़ा और अभी इसके एमसीक्यूज़ करके then next phylum start करेंगे। सो आगे के जो फाइलम्स हैं वो सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट फाइलम आने वाले हैं, जैसे आर्थ्रोपोडा और हेमिकॉर्डेटा, कॉर्डेट, then classes जो हैं उसमें से मास्टर कैडर में बहुत से क्वेश्चन आते हैं। तो नेक्स्ट वीडियोज़ को आप प्लीज़ सो स्टार्ट करते हैं Phylum Platyhelminthes के एमसीक्यूज। फर्स्ट एमसीक्यू है Platyhelminthes are called as. Platyhelminthes को हम और क्या बोलते हैं? राउंड वॉर्म बोलते हैं, फ्लैट वॉर्म बोलते हैं, ब्लाइंड वॉर्म और ट्यूबरक्लोसिस वॉर्म। तो सिंपल सा है ये क्वेश्चन। प्लेटीहेलमिन्थस जो हैं, ठीक है, ये फ्लैट होते हैं, डोर्सो वेंट्रली फ्लैट होते हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं? फ्लैट वॉर्म बोल देते हैं। तो ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, फ्लैट वॉर्म। फिर है सेकंड क्वेश्चन है flat worms are, flat worms जो हैं वो कैसे होते हैं, सीलम उनकी कैसी होती है? तो एसिलोमेट हैं, स्यूडोसिलोमेट हैं, सीलोमेट हैं कि कोई भी नहीं है। एसिलोमेट का मतलब सीलम नहीं है, स्यूडोसिलोमेट का मतलब जो बॉडी बॉल बॉडी वॉल और जो अंदर एलिमेंट्री कैनाल वाली जो एरिया होता है उसके अंदर अगर स्पेस जैसा स्ट्रक्चर है बट उसमें पैचेस बनी हुई हैं, नहीं लग रहा है कि कैविटी है, तो उसको बोलते हैं स्यूडोसिलोमेट। सीलोमेट मतलब सीलम है उसके अंदर, कैविटी है, या नन ऑफ these. तो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए, ये ए सीलोमेट होते हैं। ठीक है, तो उसके बाद है excretory organ of the flatworm. Flatworm में एक्सक्रीटरी ऑर्गन के तौर पे क्या प्रेजेंट होता है? Nephridia, flame cells, green gland और मेल्पीजियन ट्यूब्यूल्स। तो इसमें फ्लेम सेल्स प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट है which of the following is a free living flatworms, कि uh, कौन सा इसमें फ्री लिविंग फ्लैटवॉर्म पाया जाता है? फ्री लिविंग कौन सा है वॉर्म? प्लेनेरिया, फेरेटिमा, टेनिया के फेजियोला। तो ये जो प्लेनेरिया है, प्लेनेरिया पानी के अंदर पाया जाता है, फ्रेश वाटर है, तो फ्लैट वॉर्म है, ये फ्री लिविंग फॉर्म में है। ए ऑप्शन आएगी इसकी। Free living Platyhelminthes belong to which class? Free living कौन सी क्लास से बिलोंग करती है? टर्बुलेरिया, कैस्टोडा, ट्रिमेटोडा की मोनो मोनोजेनिया। तो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए, टर्बुलेरिया। टर्बुलेरिया में हमने पढ़ा ना प्लेनेरिया वगैरह ही प्रेजेंट होते हैं, वही तो पानी में पाए जाते हैं फ्री लिविंग फॉर्म में। सो ऑप्शन आएगी ऑप्शन ए। नेक्स्ट है triploblastic acoelomate animals are found in, कि ट्रिप्लोब्लास्टिक एसिलोमेट एनिमल्स कहाँ पे पाए जाते हैं? ट्रिप्लोब्लास्टिक फॉर्म में है एसिलोमेट। देखो अभी इसी फाइलम में तो हमने पढ़ा ना निमेटोड, एनिलिडा, प्लेटीहेलमिन्थस के दोनों, कौन सी ऑप्शन आएगी इसकी? तो ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी। सारे के सारे पीछे वाले जो हमने पढ़े हैं टीनोफोरा, सिलेंट्रेट और पोरीफेरा, वो डिप्लोब्लास्टिक थे, यही अकेला आया है जो ट्रिप्लोब्लास्टिक है, इसके आगे आगे एडवांस फॉर्म ही आती जाएगी, ठीक है। बट एसिलोमेट फॉर्म में क्या है, प्लेटीहेलमिन्थस ही है। नेक्स्ट आते हैं first organ level organisation was developed in. अभी तक तक आपने जो तीन फाइलम पढ़े हैं उनमें तो हमने पढ़ा कि वो सेल या टिश्यू लेवल के थे, तो इसी में ही ऑर्गन लेवल आया सबसे पहले, तो न्यूरॉन्स थोड़े डेवलप थे ना, तो कौन सा फाइलम आएगा, आर्थ्रोपोडा, निमेटोडा, एनिलिडा के प्लेटीहेलमिन्थस। तो सिंपल क्या आएगा इसमें, Platyhelminthes, option D. Next question है intermediate host of tapeworm. अभी टेप वॉर्म किस कैटेगरी से है, आ, किस क्लास से है टेप वॉर्म, कैस्टोडा, ठीक है। कैस्टोडा जो है इसमें अभी आ, क्या प्रेजेंट था, मैन और पिग प्रेजेंट थे, दो ही होस्ट होते हैं ना इसमें, दो होस्ट होते हैं टेप वॉर्म के लिए। टेप वॉर्म या तो ह्यूमन बॉडी में होता है, ह्यूमन बॉडी से निकला तो उसके फीसिस के थ्रू पिग तक पहुंच गया, ठीक है। तो ह्यूमन होस्ट, डॉग, पिग के स्नेल। देखो अभी प्राइमरी होस्ट कौन सा था, ह्यूमन, तो ह्यूमन इंटरमीडिएट नहीं है, ठीक है। तो डॉग तो इसमें पढ़ा ही नहीं हमने, स्नेल तो दूसरे में होता है ना, ट्रीमेटोडा में होते हैं, कैस्टोडा में नहीं होते, टेपवॉर्म में नहीं, लिवर फ्लूक में स्नेल आता है। तो पिग, ठीक है, पिग इसकी ऑप्शन आएगी, ऑप्शन सी पिग। नेक्स्ट है regeneration power can be best studied in. Regeneration power किसके अंदर हम स्टडी कर सकते हैं कि रीजनरेशन सबसे ज़्यादा किसके अंदर प्रॉपर वे में होती है, प्लेनेरिया, स्पॉन्जेस, एम्फिऑक्सिस या अर्थवर्म। तो रीजनरेशन हमने तो प्लेनेरिया के अंदर पढ़ी कि बेस्ट स्टडी होती है। देखो आप एक प्लेनेरिया को कट करने की कोशिश करोगे, ठीक है, उसको आपने मान लो एक के जगह आपको आपने उसको दो हिस्से में कट कर दिया, मतलब उसके तीन पार्ट बन गए, तो तीन पार्ट से वो नए तीन नए प्लेनेरिया बना देगा, तो उसको फ़ायदा है ना, जल्दी मल्टीप्लाई करके और ज़्यादा अमाउंट में बना दिए। तो रीजनरेशन पावर इनमें सबसे अच्छी होती है, तो आएगी ऑप्शन ए प्लेनेरिया। नेक्स्ट है सोलेनोसाइट्स या फ्लेम सेल्स। फ्लेम सेल्स को हम सोलेनोसाइट्स बोल देते हैं, ठीक है। ये किनका एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर है, एनिलिड्स का, प्लेटीहेलमिन्थस का, मोलस्कस का कि काइनोडर्म्स का? सिंपल प्लेटीहेलमिन्थस का। प्लेटीहेलमिन्थस क्या शो करते हैं, प्लेटीहेलमिन्थस में कोई सिमेट्री नहीं है, रेडियल है, बाइलेटरल है कि बाई रेडियल सिमेट्री है। देखो अभी बाइलेटरल सिमेट्री है, बाई रेडियल नहीं, बाइलेटरल सिमेट्री होती है इसमें, ठीक है। सो ऑप्शन आएगी ऑप्शन डी। फिर है protonephridia is absent in. Protonephridia किन में नहीं होता, प्रोटोनेफ्रीडिया जो है वो किन में नहीं होता। ड्यूगेसिया, ड्यूगेसिया हम किसको बोलते हैं, टर्बुलेरिया क्लास को, ठीक है, मतलब जो प्लेनेरिया वगैरह होते हैं ना वो उस वो ड्यूगेसिया कैटेगरी में आते हैं। टेपवॉर्म, एकोइला या लिवर फ्लूक।
तो इसकी ऑप्शन आएगी हमारे पास ऑप्शन सी एक्वाइला, क्योंकि देखो टेपवॉर्म में प्रोटोनेफ्रीडिया थे ऑस्मोरेगुलेशन के लिए, ड्यूगेसिया में भी हैं, ठीक है, लिवर फ्लूक में भी होते हैं, तो ये इस क्लास में नहीं आता, ठीक है। एक्वाइला जो है ये इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी एक्वाइला, उसमें प्रोटोनेफ्रीडिया नहीं होता है, एब्सेंट है। देन आगे है ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन, किसमें पढ़ी है ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन? देखो इस तरह से हमने क्या था ना कि ट्रांसवर्सली आप किसी ऑर्गेनिज्म को अगर कट करोगे तो वो दो इक्वल पार्ट्स में, दो इक्वल पार्ट्स में टूट जाएगा, ठीक है। तो ये किस में पाई जाती है? लिवर फ्लूक, प्लेनेरिया, टेपवर्म के अर्थवॉर्म, सिंपल प्लेनेरिया में हमने पढ़ा है ये, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है which of the following example of the Platyhelminthes. Platyhelminthes की कोई एग्जांपल बताओ। वुकरेरिया बेनक्रॉफ्टी है, टेपवर्म है, प्लाज्मोडियम है कि ट्रिपैनोसोमा है? देखो ना ट्रिपैनोसोमा है, ना प्लाज्मोडियम है, ना वुकरेरिया है, तो क्या है? टेपवर्म है, ठीक है। प्लेटीहेलमिन्थस में हमने टेपवर्म के बारे में पढ़ा, तो इन चारों में से तो यही एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है सिस्ट्रिकस, वहाँ पे मैंने स्पेलिंग गलत लिख दिया, सॉरी पिछले वीडियो में, तो सिस्ट्रिकस लार्वा है, मैंने सिस्टिसाइक्रस सर्कस बोल दिया आई थिंक, तो सिस्ट्रिकस लार्वा है। सिस्ट्रिकस लार्वा जो है वो किसका होता है? मोलस्कस का, लिवर फ्लूक का, एस्केरिस का कि टेपवर्म का? देखो भी टेपवर्म और लिवर फ्लूक तो प्लेटीहेलमिन्थस में है, तो सोचने की बात है कि सिस्ट्रिकस लार्वा किसके अंदर पाया जाता है। तो सिस्ट्रिकस लार्वा होता है टेपवर्म के अंदर, ठीक है, टेपवर्म में ये लार्वा पाया जाता है। उसके बाद है Platyhelminthes represent the example of. Platyhelminthes किस आ, कौन सी जो है वो एग्जांपल शो करता है, और लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बेस पे देखेंगे तो ऑर्गन, टिश्यू, सेल के ऑर्गन सिस्टम लेवल, तो इसका आएगा ऑर्गन लेवल। ऑप्शन ए जो है ऑर्गन लेवल के बेस पे प्लेटीहेलमिन्थस जो है वो आता है। नेक्स्ट है tapeworm. Tapeworm obtain their food from. Tapeworm अपना फूड कहाँ से लेते हैं? सकर्स, आउटर सरफेस मतलब स्किन के आउटर सरफेस के थ्रू, माउथ के थ्रू, या ऑल ऑफ दीज, कहाँ से अपना वो फूड लेंगे? तो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, ठीक है। हमने कहा ना कि वो न्यूट्रिशन जो है, न्यूट्रिशन अपनी आउटर सरफेस में से ही वो कर लेते हैं, ठीक है, तो इसका आएगा आउटर सरफेस, ठीक है। नेक्स्ट है which of the following is a class of the tapeworm. Tapeworm की क्लास कौन सी है? टर्बुलेरिया, ट्रिमेटोडा, कैस्टोडा के नन ऑफ दीज. जो टेपवर्म होते हैं, टेपवर्म पाए जाते हैं कैस्टोडा में, ठीक है। सो ऑप्शन आएगी ऑप्शन सी कैस्टोडा। फिर है नाइनटीन्थ क्वेश्चन है miracidium larva occurs in life life history of. Miracidium किस ऑर्गेनिज्म की अंदर लार्वा स्टेज में है? Round worm, liver fluke, tapeworm के अर्थवॉर्म, किन में पाया जाता है ये? तो इसकी ऑप्शन आएगी ऑप्शन बी, लिवर फ्लूक जो होती है ना, लिवर फ्लूक वाले जो है, लिवर फ्लूक का जो लार्वा होता है वो मिरासीडियम फॉर्म में पाया जाता है, ठीक है।
तो उसके बाद है members of the class Trematoda are commonly called as, कि जो ट्रिमेटोडा क्लास होती है उसके मेंबर्स कौन से हैं? टेपवर्म है, ब्लड फ्लूक है, फ्लैटवॉर्म्स हैं कि फ्लूक्स होती हैं। तो फ्लूक्स कई तरह की हैं इसमें, तो ट्रिमेटोडा जो होते हैं उसमें कई तरह के फ्लूक्स होते हैं, ठीक है। तो इसकी आएगी लिवर फ्लूक वगैरह, है ना, ब्लड फ्लूक भी हो सकते हैं, तो कई तरह के फ्लूक्स हैं। मेनली तो हम लिवर फ्लूक की बात करते हैं, तो ये फ्लूक्स कैटेगरी है, ठीक है। सो ऑप्शन आएगी ऑप्शन डी फ्लूक्स।